दोस्तों एक बात शेयर करना चाहूंगा अभी दिसंबर में इसराइल और इंडिया की बीच में कॉंट्राक्ट हुआ है कि जो भी वर्कर्स हैं वहां पर युद्ध गएरा हुआ था तो वहां पर सिस्टम इस तरह का है वहां बहुत जादा डिमांड है वर्कर्स की वह वकर् पर जब इन्डिया में नौन मुसलिम पीपल बहुत जादा है तो इस वज़े से वह यहां चाहिए तो चीजें सही थे पर जब इन्वोने रिकूट्मेंट एजन्सीज को जो कंसल्टेंशी है जो विदेश का काम करती है उबर्चीज का काम करती है उनको कॉंट्रेट्रेट दिया कि हां हमको यह वर्कर चाहिए तुम अरेंज करके दो तब तो ठीक है पर जब यह एजन्सियों ने अपनी सर्विस चार्ट चालू किया कि हम लेंगे तीन लाग रुप है हम लेंगे चाल लाग रुप है रेकूरूट करने के लिए अगरिकल्चर वर्कर के लिए ऐसा ले रहे हैं तो यह 5 साल का बोल रहे हैं कि हम 5 साल का कॉंट्रैक्ट देंगे पर अगर व्यक्ती 5-4 लाग रुप देगा है यहाँ पे तो पहली बात से कुरिती नहीं है यहां पर बिल्कुल जाना नीचे यह वरकर्स को security नहीं है क्योंकि पहली बात यहां पर इंडिया में काम और विदेश में काम totally अलग तरीके से होता है किस तरह से काम होता है यहां पर टोटली अलग तरीके से काम होता है मैंने देखा बहुत सारी लोग मेरी कंपणी में आये वह कुछ कुछ एक अप्टेम चले जाते हैं वापिस, कुछ महीना बर लगता है, दो महीना, किसी को कुछ प्रउबलम, किसी की फैमिली प्रॉबलम, बहुत सारी प्रॉबलम, आदे से जादा, जैसे विदेज में अगर 10 आदमी आ रहे हैं किसी कंपनी में, तो कम से कम साथ आदमी वापस चले आते हैं, सिर्फ तीन आदमी रहते हैं, तो ये कंडिशन होती है, ये इसराइल में भी होगा, देखिए इसराइल में अभी डिमांड आई है, वरकर जाएंगे, आदी से जादा जिसे दस वरकर गए, साथ वरकर वापस आएंगे, क्योंकि यहाँ का काम, विदेश का काम टोटली अलग होता है, वहाँ का महौल अलग होता है, वहाँ एक साल आपको काम करना पड़ेगा, उसके बाद आएंगे आप एक साल, एक महीने की जुट्टिया, दो महीने की जुट्टिया, फिर वापस जाना पड़ेगा, पहुत सारी दिक् से लोग किस किस तरह की से अरेंज करते हैं पैसा फिर वो देते हैं एजेंट को पर मुझे दिक्कत यह हो रही है कि यह इसराइल गवर्मेंट ने इंडियान गवर्मेंट से साइन किया है ट्रीटी कि हमें वर्कर चाहिए तो यह रिकृूरूप्मेंट फीज नाम की चीज पर रुपय होगी पर यह सालरी प्रैक्टिकल नहीं है मैं आपको बताऊं विदेश में क्या होता है सीन कि जो कंपनीज है वो दिखाती है कि हम इतना फी हमारे जो सालरी होगी हम इतना देंगे हम उतना देंगे पर इस फील्ड की बात कर रहा हूं कंस्रक्शन और फार्म और ज मैं उसके बाद उसको ट्राल पर रखा जाता है वो दस दिन पंदर दिन रख कि उसके उसको बाद उसको दूसरा पर थमा देते है कि यूर नॉट आप उसस तरफ़ पर काम नहीं कर रहे है एक साई और अगर आपको काम करना है तो भय यह काम करो नहीं करना तो यह वापिस और आपने जो पैसे लगा हैं वो भी गए तो ये कुछ मैंने देखा अभी YouTube में कि agriculture की जो vacancies हैं उसमें वो interview भी नहीं ले रहें सीधे CV selection हैं दूसरे construction sector हैं उसमें वो interview भी ले रहें पर आप कभी भी किसी के interview से आप ये जान नहीं सकते कि वो विक्ती वहां पर काम कर पाएगा या नहीं कर पाएगा खासकर construction sector में construction sector का काम ही अलग तरी के जो होता है मैं खुद एक construction company में काम करता हूँ मुझे पता है कि किस तरह से काम क जाएगा इसराइल तो अगर उसको काम नहीं पसंदा आया तो वापिस आएगा उसका तो पैसा डूब जाएगा ये अगर कोई privatized चीज होती प्राइबटाइज जैसे कोई private company आ है उन्होंने बोला कि हमें worker चाहिए ले लो ये हो जाएगा पर इसमें जब government involved है government ने sign किया कि हाँ हम अपने workers भेजेंगे तब ये company इतना इतना पैसा ले रही है ठीक है और जो promise कर रही है salary का वो guaranteed इत्ती salary practical नहीं है गल्फ country में भी इत्ती salary नहीं मिलती वर्करों को ये जो बता रहे है एक से तेरल लाग रुपए ये agriculture worker को सिर्फ America, Canada, Australia और कुछ European countries में मिलती है सारी European countries में इत्ती salary नहीं है वो भी agriculture worker के लिए हो construction सिर्फ ये बड़ी जो countries है उसी में है पर ये चोटे-चोटे वो बगल में है जौर्डन है बगल में साओधी अरेविया के बगली में है वहाँ बता रहे है इत्ती salary ये practical नहीं है बिल्कुल वहाँ पर जाएंग उसके और वो वहाँ पर डेल लागर रुपे देंगे नहीं कदा पी नहीं हो ही नहीं सकता वो इधर से नहीं ले लेंगे workers ऐसा नहीं है तो ये impossible है वहाँ पर जाएगा उसके बाद बदल दी जाएगी salary और ये जो पैसा ले रहे है इसको अगर arrange करके आप 50,000 ले लो ना recruitment fees बाद म भी तो contract होता है ना contract होता है उसके बाद वो sign करता है कि हाँ ठीक हम जाएगे तो company खुदी involved हो जाए ना इसमें contract कर लें कि अगर वो उसको वहाँ पर रुपता है तो बाखी बाखी fees वो repay करेगा ठीक है या उसकी salary से कर जाएगी और recruitment fees वो 50,000 दे रहा है जिक वो visa fees समझ लो और flight fees समझ लो कि यहाँ company को उसका जहलना नहीं पड़ेगा इन case उसको पसंद नहीं आया तो कम से कम उसने flight का और visa का तो fees दे ही दिया समझ पचास अजार उसने जमा किया तो पचास अजार सही है पचास अजार best है बाखी fees उसके salary से कटनी चाहिए क्योंकि यहाँ government involved है सरक इसी कटना चाहिए अगर government involved है तो अगर इस तरह से अगर कोई जा रहा है न मुझे मुझे इस तरह से लग रहा है तीन से चाल लाग रुपे नहीं देना चाहिए पर जो इस तरह के लिए और जो salary का यह promise कर रहे है वो salary practical नहीं है आप खुद से समझ दो खुद से देख salaries देख लीजे वहां के salary क्या चल रहे है तो आप खुद ही देखिए कि किस तरह से दे सकते हैं पैसा अभी उनका युद्ध वगेरा हुआ है उनकी वैसे economy की ऐसी तैसी मर चुकी है उसके बाद वो workers को कैसे पैसा दे दे नहीं बिलकुल नहीं दे सकते हैं आप खुद से practical सम समझने का प्रयास कीज़े तब आपको समझ में आएगा इससे अच्छा अगर आप इदर पैसा दे से इससे अच्छा किसी और country में आप देख लीजे वो ज़्यादा बहतर है बजाए इसराइल क्योंकि वहां first safety issue second practical नहीं है जो अभी वो salary बता रहे है कोई worker गया नहीं है व किसी को जाना है तो कम से कम हो दो महिना कम से कम एक दो batch को जाने दीजिए उनका review सुनेंगे वहां से तब आप decide करेगे क्या हमें जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए क्योंकि अभी कुछ निकाली ऐसा थोड़ना है कि एक बार में सारी भल लेंगे कुछ worker मंगाएंगे उ किस तरह से माहौल रखा है किस तरह से उनको रख रहे हैं खाना कैसे दे रहे हैं अगर आप पहली बार में चलेगे तो यह मुश्किल में पढ़ जाएंगे मेरे जापको आपको नहीं जाना चाहिए अभी वेट करना चाहिए क्योंकि अभी अभी उनने खोली है विगेंसी अभी और भी आई नहीं ठीक है अभी आपको बिल्कुल एजराइल के लिए अपलाइए नहीं करना चाहिए मेरी तरह से बिल्कुल नहीं आए आप वेट कीजिए वेट कीजिए दूसरे बैच का वेट कीजिए आप पहले रिव्यू देखिए क्योंकि आप एक साल के लिए लीगे नहीं जया ह giornें है वापिस आज एक जाल के लिए के हां चले गए हो आपसा को तो आपको इतनी बनता कि आप चीजों को सोफ बार आप को सोफ समझ के जहीं ठाएए मेरी होप अब समझ में गए द्विए जो मैं शियर करने का प्रयास कर रहा थ है